भैया दूज के दिन कई हादसे देखने को मिले और एक हादसे में मां की मौत हो जाती है। जी हां, मां अपने बेटे के साथ अपनी बेटी के घर भैया दूज के त्योहार वाले दिन जा रहे थे, क्योंकि भाई ने तिलक लगवाना था, हाथ पर धागा बंधवाना था, लेकिन एक हादसा हो जाता है। हादसा हुआ है इंद्री के पास, क्योंकि जो परिवार रहता है वो पानीपत का रहने वाला है और लाडवा में बहन रहती थी और वहां पर भैया दूज का त्यौहार मनाकर वो वापस अपने घर की तरफ जा रहे थे, लेकिन रास्ते में एक सड़क पर आवारा गायें आ जाती है और उसके कारण ये हादसा हो जाता है। परिवार में मातम का माहौल है। पुलिस पूरे मामले की कार्रवाई करती हुई नजर आ रही है। अगले महीने महिला को रिटायर होना था और रेलवे में वो नौकरी करते थे। क्या कुछ, कैसे हादसा हुआ ये पूरा?
सर शाम को सुबह जैसे दस बजे यहाँ से निकले भैया दूज के लिए लाडवा भाई, तो रास्ते में शाम को चार पाँच बजे करीब जैसे गाय यहाँ जाने की वजह से मम्मी का जैसे सिर लगने से एक्सीडेंट हो गया और साथ में जब ही तुरंत सिविल हॉस्पिटल इंद्री में लेके गए, वहाँ से शाम को आप यहाँ पर रेफ़र करा उन्होंने, तो यहाँ पोस्टमार्टम के लिए पोस्टमार्टम के लिए बैठे हैं।
तो क्या काम करते थे, कहाँ पर काम करते थे?
ये नई दिल्ली सदर डीएलटी
रेलवे में काम करते थे।
हाँ जी हाँ जी।
तो अगले महीने रिटायरमेंट,
रिटायरमेंट होना था दिसंबर दिसंबर में।
तो बहन के अपनी बेटी के पास गए थे।
हाँ जी हाँ जी।
तो आप समझ सकते हैं अगले महीने महिला की रिटायरमेंट थी, परिवार के पास ही गए थे, अपनी बेटी के पास ही गए थे और उसी दौरान हादसा हो जाता है। फिलहाल जो इंद्री पुलिस है वो पूरे मामले की जांच करेगी और ऐसे हादसे अक्सर देखने को मिलते हैं जो कहीं ना कहीं परिवार के लिए दुख भरे होते हैं। क्या कुछ पूरा मामला है, एक बार जानने का प्रयास करेंगे शमशेर सिंह जी से। शमशेर सिंह जी, क्या कुछ कहना चाहेंगे, क्या पूरा मामला है जो आपके संज्ञान में आया?
ये कल राजरानी अपनी बेटे के साथ लाडवा में अपनी बेटी के पास जा रही थी, ये भैया दूज पे जा रहे थे। तो कल आते समय अचानक इनके मोटरसाइकिल के आगे कोई आवारा गायें आ गई, उसके साथ इनका टकराव हो गया। टकराव से ये राजरानी नीचे गिर गई, इसके सिर में चोट लगी। सिर में चोट लगने से ये इलाज के दौरान उसको सी एच सी इंद्री ले आए, तो इंद्री में उसकी डेथ हो गई थी। तो डेथ हो गई थी कल, फिर एक सौ चौहत्तर की कार्रवाई कर दी थी, आज इसका पोस्टमार्टम करा रहे हैं जी।
तो क्या रेलवे में नौकरी करते थे आंटी जी?
हाँ जी, रेलवे में नौकरी करते थे, थोड़ी नौकरी रह रही थी, रिटायरमेंट के नज़दीक थे ये।
तो गायें आगे आ गई है।
हाँ जी, गाय से इनका मोटरसाइकिल टकरा गया तो उससे एकदम ये पीछे की बल गिर गई, तो सिर में चोट लगी इसकी।
उम्र कितनी थी सर इनकी?
उम्र साठ के करीब है।
तो आप देख सकते हैं पुलिस पूरे मामले की जांच करती हुई नजर आ रही है। पूरा मामला क्या है वो हम आपको एक बार बता देते हैं। एक परिवार यानी कि एक मां और एक बेटा जा रहे थे अपनी बहन के पास, यानी कि जो भाई है वो अपनी बहन के पास जा रहा था लाडवा में, क्योंकि लाडवा में बहन की शादी हुई हुई थी। कल भैया दूज का त्यौहार था, माथे पर तिलक लगवाना था, हाथ में धागा बंधवाना था, लेकिन हादसा हो जाता है आग आते वक्त, यानी कि जब परिवार भैया दूज का त्यौहार मनाकर वापस आ रहा था, इंद्री पहुंचा था और बाइक के आगे एकदम कोई आवारा गाय आ जाती है और जैसे ही गाय आती है बाइक पलट जाती है और महिला के सिर में चोट लगती है। नज़दीकी हॉस्पिटल में लेकर जाया जाता है, लेकिन इलाज के दौरान उनकी मौत हो जाती है। महिला का नाम राज रानी है, जो रेलवे में काम करते थे और दिल्ली के अंदर वो पोस्टेड थे, लेकिन अगले महीने उनकी रिटायरमेंट भी थी। उससे पहले ये हादसा हो जाता है और हादसे में उनकी जान चली जाती है। फिलहाल आप लोगों से अपील है कि हाईवे पर चल रहे हैं या स्टेट हाईवे पर चल रहे हैं तो अपनी बाइक की रफ्तार, गाड़ी की रफ्तार धीमी रखें। और कई बार देखने को मिलता है कि सड़कों पर आवारा पशु आगे आ जाते हैं, जिसके कारण हादसे हो जाते हैं और हादसे में लोग घायल और उनकी मौत हो जाती है। ऐसे में हमें दोपहिया वाहन हो या फिर फोर व्हीलर हो, वो आराम से चलाने की ज़रूरत है। पुलिस इस पूरे मामले में कार्रवाई करती हुई नजर आ रही है। परिवार में मातम का माहौल है और शव का पोस्टमार्टम करवाने के लिए परिवार के लोग पोस्टमार्टम हाउस बैठे हैं। करनाल से Karnal Breaking News के लिए हिमांशु नारंग।